Hello friends, exam with me के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज है तीन अगस्त और आज की महत्वपूर्ण अपडेट्स हम लोग यहाँ पर चर्चा करने वाले हैं। पीसीएस 2021 इंटरव्यू प्रश्नोत्तरी और पीसीएस 2021 परिणाम रद्द, हाईकोर्ट का यह आदेश। IRT result मिर्जापुर के शुभम बने टॉपर और बैंक पीओ की 6000 पदों पर होगी बम्पर भर्ती। Lekhpal भर्ती घोटाला के संबंध हम लोग यहाँ पर चर्चा करेंगे और केंद्रीय बल में चौरासी हज़ार छः सौ पद रिक्त। और देखिए UP triple S C A N M result के अपडेट के संबंध में भी हम लोग यहाँ पर चर्चा करेंगे कि यहाँ पर रिजल्ट जो है कि आपका कब जारी किया जाएगा। तो फ्रेंड देखिए सभी बिंदुओं पर हम लोग वन बाई वन करके यहाँ पर चर्चा करने वाले हैं और कुछ अन्य महत्वपूर्ण अपडेट हैं उनके भी संबंध में हम लोग यहाँ पर चर्चा करेंगे। और देखिए यहाँ पर अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने फ्रेंड के साथ शेयर जरूर करिएगा, क्योंकि ऐसे ही वीडियोज हमारे चैनल पर प्रतिदिन मॉर्निंग में अपलोड किया जाता है। ऐसी खबरें जो कि विद्यार्थी जीवन के लिए महत्वपूर्ण होती हैं और सुबह के समाचार पत्रों में छाई रहती हैं, वही अपडेट यह जो है कि मॉर्निंग में अपडेट किया जाता है। तो देखिए यहाँ पर पीसीएस 2021 के साक्षात्कार चल रहे हैं और देखिए इस साक्षात्कार में यहाँ पर देखिए व्यवहारिकता पर ही आधारित प्रश्न पूछे जा रहे हैं और प्रतिदिन मैं इस क्वेश्चन को यहाँ पर कवर करता हूँ। और देखिए अभ्यर्थियों से पूछे गए कुछ अन्य सवाल हैं, जैसे कि पूछा गया कि ऐसा देखा गया है कि भारत के संबंध जो पड़ोसी देशों से अच्छे नहीं हैं, आपकी क्या राय है और आपको अधिकारी के रूप में क्यों चुना जाना चाहिए। और पूछा गया एक से कि एक महिला अभ्यर्थी, सॉरी एक महिला आदिवासी को ही राष्ट्रपति क्यों बनाया गया, इस पर आपका क्या दृष्टिकोण है। और देखिए यूपी एक्सप्रेसवे की संख्या कितनी है, कोविड नाइन्टीन को चीनी वायरस क्यों कहा जा रहा है, क्या आप सहमत हैं। और देखिए श्रीलंका के संकट के लिए कौन जिम्मेदार है, इन सभी बिंदुओं पर यहाँ पर आपसे क्वेश्चन किए गए। वहीं देखिए एक्सपर्ट कमेंट में देखिए यहाँ पर कुछ क्वेश्चन है जिसके कि यहाँ पर जवाब दिए गए हैं, तो आप भी सुन लीजिए क्योंकि आगामी हो सकता है एग्जाम में आपको इसके लिए जो है कि कुछ लाभप्रद हो सके। देखिए क्वेश्चन किया गया कि पीसीएस में आपका चयन हुआ तो आप क्या करेंगे, तो देखिए इनका जवाब है एक्सपर्ट कमेंट का कि पीसीएस में चयन ही मेरा लक्ष्य है। सॉरी यहाँ पर देखिए क्वेश्चन था कि पीसीएस में आपका चयन नहीं हुआ तो आप क्या करेंगे, यह क्वेश्चन था। तो देखिए जवाब में इन्होंने कहा कि पीसीएस में चयन ही मेरा लक्ष्य है और मैं अपने चयन को लेकर सौ फीसद आश्वस्त हूँ। और देखिए मुख्य परीक्षा में भी मैंने अच्छा किया है और ऐसे में चयन न हो होने के बारे में मैं सोच ही नहीं सकता। वह देखिए अगला क्वेश्चन किया गया कि भारत में दर, जो धर्मनिरपेक्षता का एक सराहनीय पहलू बताइए। तो देखिए जवाब में कहा गया कि भारत में धर्मनिरपेक्ष ताने बाने का श्रेय यह है कि धार्मिक समुदाय अल्पसंख्यक एक साथ संघर्ष किए बिना ही शांति से यहाँ पर रहते हैं। वही देखिए सुशासन क्यों महत्वपूर्ण है, ऐसा क्वेश्चन किया गया तो जवाब में आया कि किसी भी देश में सुशासन आवश्यक है क्योंकि एक समाज या राज्य इसके बिना कार्य नहीं करेगा और राज्य की एक ऐसे ढांचे पर चलने की जरूरत है जो विभिन्न सिद्धांतों को लागू करता है और समाज को बेहतर बनाने में मदद करता है। वही देखिए अगला क्वेश्चन है कि कितना अंक दे दें आपको, तो देखिए जवाब में आया कि मैं यहाँ पर सौ फीसदी क्षमता के साथ अपने पक्ष को यहाँ पर प्रस्तुत कर चुका हूँ, इसलिए अधिकतम अंक की यहाँ पर उम्मीद करता हूँ।
वहीं देखिए अगला क्वेश्चन क्या कि साक्षात्कार और मुख्य परीक्षा में किसे आप महत्वपूर्ण मानते हैं? तो जवाब में आया कि दोनों ही महत्वपूर्ण हैं। मुख्य परीक्षा में बहुत अच्छा करने के बाद ही साक्षात्कार में तनाव और दबाव कम हो रहे हैं। और देखिए जवाब में सवाल, अगला सवाल है कि माता पिता में किसी एक को चुनना है तो किसे आप चुनेंगे? तो जवाब में आया कि ईश्वर से प्रार्थना है कि ऐसा विकल्प चुनने की नौबत ना आए, अगर चुनना ही पड़ा तो माता को चुनेंगे, क्योंकि वह मेरे जीवन के प्रथम शिक्षक है और गुरु भगवान में गुरु का चयन जगजाहिर है। और देखिए यहाँ पर कुछ और भी सवाल पूछे गए और जैसा कि आप देख रहे हैं कि लगातार इंटरव्यू के प्रश्न यहाँ पर जारी हैं और देखिए पीसीएस में आपका चयन नहीं हुआ तो क्या करेंगे, इस सब क्वेश्चन किए गए। और देखिए एक महिला अभ्यर्थी से पूछा गया कि एसडीएम बनने पर आप महिला सशक्तिकरण के लिए आप क्या करेंगे। और देखिए एक अभ्यर्थी से सवाल किया गया कि नरेंद्र मोदी ने अपने प्रधानमंत्री की जगह अपने को प्रधान सेवक कहते हैं, आपका क्या नज़रिया है। और देखिए एक अभ्यर्थी से पूछा गया कि आपकी हॉबी भोजन पकाना है तो आप इसे व्यवसाय के रूप में चुनते प्रशासन में क्यों आना चाहते हैं। और इंटरव्यू में देखिए शामिल होने अभ्यर्थियों ने बताया कि मंगलवार को पूछे गए सवालों में काफ़ी व्यवहारिकता यहाँ पर रही है। वहीं देखिए अगली सबसे बड़ी खबर है जो कि यहाँ पर इंटरव्यू चल रहा है पीसीएस 2021 का। इसको देखिए प्रारंभिक परीक्षा के परिणाम को हाई कोर्ट ने यहाँ पर रद्द कर दिया है। और देखिए कहा है कि भर्ती में जो है कि पूर्व सैनिकों को पाँच प्रतिशत जो आरक्षण का लाभ देते हुए जारी किया जाए संशोधन। तो देखिए यहाँ पर जो ये लोक सेवा आयोग है यहाँ पर अपनी मनमानी जो है कि लगातार कर रहा है। इससे पहले देखिए यहाँ पर उत्तर प्रदेश सरकार ने 10 मार्च 2021 को अपने गजट नोटिफिकेशन में यूपी लोक सेवा आयोग यहाँ पर देखिए शारीरिक रूप से विकलांगता, स्वतंत्रता सेनानियों और पूर्व सैनिकों के आश्रितों के लिए देखिए आरक्षण संशोधन अधिनियम 2021 के तहत सभी ग्रुप की नौकरियों में के लिए देखिए पूर्व सैनिकों को पाँच फीसद आरक्षण देने की यहाँ पर व्यवस्था बनाई थी। और इसे देखिए आयोग की ओर से निकाली गई भर्ती प्रक्रिया के पहले ही जारी कर दिया गया था, लेकिन आयोग ने इस प्रावधान को लागू नहीं किया और पूर्व सैनिक अभ्यर्थियों को बिना आरक्षण दिए ही प्रारंभिक परीक्षा के यहाँ पर परिणाम जारी कर दिए थे। और आयोग का यह कदम देखिए अवैध और अवमानना, इसे रद्द किया जाना जाना चाहिए, ऐसा कहना है जो याचिका के अधिवक्ता हैं उनका ऐसा कहा जाना है। तो वास्तव में जो है कि यह जो है कि लोक सेवा आयोग की ये मतलब मनमानी ही कह सकते हैं। और देखिए पूर्व सैनिकों को पहले भी यहाँ पर देखिए उन्नीस सौ तिरानवे से पहले भी यहाँ पर आरक्षण यहाँ पर मिलता था। और देखिए परिणाम को बताया विकृत और भर्ती परीक्षा के वर्तमान साक्षात्कार पर संकट। तो देखिए यहाँ पर सभी परीक्षाएँ देखिए इनकी जो है कि दोबारा से जो मुख्य परीक्षा और इंटरव्यू है वो, वो इनका पुनः दोबारा जो है कराई जाएंगी। और देखिए यहाँ पर तीन वर्षीय डिप्लोमा में मिर्जापुर के शुभम टॉपर बने। आईआरटी का जो प्रवेश परीक्षा का परिणाम घोषित कर दिया गया और 975 सीटों के सापेक्ष 2632 अभ्यर्थी यहाँ पर सफल हुए हैं। और देखिए अब सीटों की संख्या पहले से बढ़ चुकी है। और तीन वर्षीय देखिए इंजीनियरिंग में तेरह ब्रांचों में होगा ये प्रवेश और डिप्लोमा इंजीनियरिंग की प्रत्येक ब्रांच में पचहत्तर पचहत्तर सीटों के सापेक्ष यहाँ पर प्रवेश लिया जाएगा, यानी कि कुल नौ सौ पचहत्तर सीटों के सापेक्ष दो हज़ार छः सौ बत्तीस छात्र छात्राओं को यहाँ पर सफल घोषित किया गया है। वहीं देखिए दो वर्षीय डिप्लोमा के लिए पी डी सी ए में तीस और मैनेजमेंट की तीन ब्रांचों में दो सौ पच्चीस सीटों पर यहाँ पर प्रवेश होगा। तो देखिए ये दो हज़ार बाईस तेईस के शैक्षिक सत्र I R T के दाखिले के लिए प्रवेश परीक्षा का जो परिणाम है वो घोषित कर दिया गया। और डिप्लोमा इंजीनियरिंग में मिर्जापुर के शुभम यादव पुत्र देवेश यादव ने देखिए सर्वाधिक अंक प्राप्त कर टॉप किया है और तीन वर्षीय डिप्लोमा इंजीनियरिंग की 975 सीटों के सापेक्ष इतने कैंडिडेट को यहाँ पर सफल घोषित किया गया। इसके बाद कट ऑफ जारी करके जल्द प्रवेश प्रक्रिया यहाँ पर शुरू कर दिया जाएगा। वहीं देखिए अगली खबर है बैंक पीओ की 6000 भर्ती को लेकर बम्पर भर्ती। और इसके लिए देखिए जो आईबीपीएस ने 6432 पदों के लिए आवेदन मांगे हैं और सार्वजनिक क्षेत्र के छः बैंकों के लिए ये नियुक्तियां यहाँ पर की जाएंगी। जो ऑनलाइन आवेदन की जो अंतिम तिथि है वो 22 अगस्त है और इसका जो ऑनलाइन सबमिशन स्टार्ट कल से हो चुका है। और देखिए मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय संस्थान से किसी भी यहाँ पर विषय में आपको बैचलर डिग्री प्राप्त होना चाहिए और जो आपकी एज है वो न्यूनतम 20 से 30 वर्ष होनी चाहिए। और देखिए इनकी आधिकारिक वेबसाइट है W W dot I B P S dot in. और देखिए चयन प्रक्रिया क्या है कि इसमें दो चरणों में ऑनलाइन परीक्षा होगी। प्रारंभिक परीक्षा सौ अंक की और मुख्य परीक्षा दो सौ अंकों की होगी। और देखिए जो साक्षात्कार है वो यहाँ पर सौ अंकों का होगा। वहीं देखिए आवेदन शुल्क की बात करें तो सामान्य E W S O B C वर्ग के लिए आठ सौ पचास रुपये का भुगतान आपको करना होगा। वहीं एस सी एस टी और दिव्यांगों के लिए एक सौ पचहत्तर रुपये का शुल्क रखा गया है। वहीं देखिए अगली खबर है Lekhpal भर्ती परीक्षा को लेकर। देखिए के एल पटेल के करीबी बहरिया के संदीप पटेल ने यहाँ पर देखिए लिए थे पैसे। और देखिए यहाँ पर Lekhpal भर्ती परीक्षा में सेंधमारी मामले का जांच जैसे जैसे आगे बढ़ा वैसे वैसे राज भी खुलते जा रहे हैं। और एसटीएफ की जांच में हमें पता चला कि कौशाम्बी के लेक्चर से प्रश्न पत्र के आंसर की उपलब्ध कराने वाले संबंधी जो डील नकल माफिया के एल पटेल के बेहद करीबी यहाँ पर गुर्गा जो संदीप पटेल है उसके द्वारा किया गया, जिसके बाद देखिए उसकी तलाश यहाँ पर शुरू कर दी गई है। और देखिए यहाँ पर जो संदीप पटेल की तलाश शुरू कर दी गई है और इसमें जो है कि कहीं ना कहीं देखिए यहाँ पर के एल पटेल का भी नाम आ रहा है और कहीं पर्दे के पीछे के एल पटेल तो नहीं इस खेल में, इसी की जांच यहाँ पर लगातार जारी है। और देखिए यहाँ पर केंद्रीय बलों में चौरासी हज़ार यहाँ पर छः सौ पद रिक्त हैं और इसकी भी जो वैकेंसी है बहुत जल्द यहाँ पर रिलीज किया जाएगा और इसकी जल्द ही जो एग्जाम है वो यहाँ पर आपके कंडक्ट कराए जाएंगे। और देखिए सबसे प्रमुख खबर यहाँ पर UPSSSC ANM result को लेकर है। कल रात को यहाँ पर ऊहापोह की स्थिति बनी रही कि साढ़े नौ बजे करीब जो कि आपका रिजल्ट डिक्लेयर किया जाएगा। और यहाँ पर जो कर्मचारी हैं UPSSSC के इसमें कार्यरत भी थे और इसको जो है कि लगातार अपलोड पर जो साइट है उस पर अपलोड करने का कार्य कर रहे थे, लेकिन यहाँ पर अचानक कुछ एरर आ जाने के कारण और जो है कि इसके जो है कि रिजल्ट को अपलोड नहीं किया जा सका है। और इसमें देखिए कुछ न कुछ खराबी आ चुकी है, टेक्निकल खराबी, जिसकी वजह से आपके रिजल्ट को अपलोड नहीं किया जा सका है। इसलिए हमने कल कम्युनिटी टैब में ही वीडियो न बना करके कम्युनिटी टैब में ही रात को ही अपडेट कर दिया था कि आपका रिजल्ट जो है कि कल रात में डिक्लेयर नहीं किया जाएगा और इसके लिए थोड़ा सा समय आपका और लगेगा।
हो सकता है दो से तीन दिन समय आपका और लग जाए, क्योंकि जो टेक्निकल इशू है वो यहाँ पर क्लियर होने के बाद ही जो है कि आपका एएनएम का रिजल्ट यहाँ पर फिर से अपलोड किया जाएगा। यानी कि आपका टेक्निकल फॉल्ट होने की वजह से ही आपका रिजल्ट यहाँ पर डिक्लेयर नहीं किया जा सका है। बहुत सारे कैंडिडेट कह रहे हैं कि सर आयोग जो है कि सबको जो है कि यहाँ पर बेवकूफ़ बना रहा है, तो ऐसा नहीं है। जो है कि आयोग अपना काम कर रहा है, बाकी आपका काम है जो है वेट करना, क्योंकि आप तो रिजल्ट जारी नहीं कर पा सकते हैं। तो रिजल्ट का जारी करने का काम उनका है और आपका काम है वेट करना, तो आप इंतज़ार करिए। और जैसे ही यहाँ पर देखिए टेक्निकल इशू यहाँ पर समाप्त होता है, वैसे ही आपके रिजल्ट को अपलोड कर दिया जाएगा और उससे पहले ही आपको जानकारी यहाँ पर प्रोवाइड कर दी जाएगी। जैसे जिस दिन रिजल्ट आना रहेगा उससे पहले ही, यानी कि अगर शाम को रिजल्ट जारी होगा तो आपको सुबह में ही अपडेट यहाँ पर प्रोवाइड कर दिया जाएगा। तो फ्रेंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए thanks for watching this video.